हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो आज मैं आपसे एक ऐसे प्लांट के बारे में बात करूंगी जो बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और अपनी पत्तियों से ही वो उसकी खूबसूरती झलकती है। लेकिन मेरे पास ये जो प्लांट है ये थोड़ा ख़राब हो चुका है, तो अब इस ख़राब प्लांट को मैं कैसे ठीक कर सकती हूँ इसकी कोशिश मैं करती हूँ। तो आप देखिए, ये मेरा dieffenbachia का प्लांट है। मेरे पास दो तीन प्लांट हैं जो गल चुके हैं, जो जिसकी स्टेम गल चुकी है, पत्तियाँ गल चुकी हैं। शायद इसमें पानी ज़्यादा हो गया था या फंगस की प्रॉब्लम हो गई थी। तो आप देख सकते हैं किस तरह से इसकी पत्ती गली हुई है, ये मैंने निकाल दी है। और ये देखिए इसके तना भी पूरा गल चुका है। तो अगर आप इसको अच्छे से ग्रो करना चाहते हैं तो इसमें पानी बहुत ही कम दीजिए, चाहे आप 10 से 12 दिन या 15 दिन में भी दे सकते हैं। मैंने इसको गला हुआ पोर्शन इसका निकाल दिया है, कट कर दिया है। अब इसमें से जो सही सही ज्वाइंट इसके बचे हैं वो मैं काट के इसको मिट्टी में लगा दूंगी, ताकि इसमें से नया रूट, नई पौध निकल सके। और अगर निकलेगी तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और इसकी मिट्टी इतनी पोरस बनाइए कि इसमें से पानी फटाफट ड्रेन हो जाए। ये देखिए, ये जो गला हुआ हिस्सा है वो मैं निकाल रही हूँ और ये बहुत इजी ग्रो हो जाता है। बस इसमें पानी की दिक्कत होती है, ये पानी ज़्यादा बर्दाश्त नहीं करता। और इसकी लाइट की बात करें तो इसको लाइट बहुत ही अच्छी चाहिए, बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए इसको। आप इसको शेड में भी रख सकते हैं। आप इसको हल्की सी मॉर्निंग की धूप भी दे सकते हैं और जो पौधों में से छनके धूप आती है आप उसको ये भी दे सकते हैं। बस मई जून में इसको थोड़ा संभाल के रखिए, जो तपती गर्मी होती है उसमें इसके पत्ते बर्न होने लग जाते हैं। तो मैंने इसमें हल्दी लगा दी है, आप फंगिसाइड भी लगा सकते हैं। जब आप इसकी मिट्टी बनाएं तो उसमें कोकोपीट, कंपोस्ट और थोड़ा सा रेत मिलाइए, जिसकी जिससे इसकी मिट्टी बहुत पोरस बनेगी और पानी फटाफट ड्रेन हो जाएगा, क्योंकि इसको अपनी मिट्टी में पानी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और पानी की बात करें तो इसमें पानी बहुत ही कम चाहिए। जब तक इसकी एक से दो इंच मिट्टी सूख ना जाए, आप हाथ से चेक करके फिर इसको पानी दें। और ये देखिए, मैं इसकी कटिंग लगा रही हूँ। इसका जो नोट एरिया है वो मैं ऊपर की साइड रखूँगी और बाकी इसको मिट्टी में दबा दूँगी, जिससे ये जो नोट एरिया है, जो इसकी ये आँख सी बनी हुई है, इसमें से प्लांट निकल सकता है। खाद की बात करें तो आप इसमें liquid fertilizer भी डाल सकते हैं और दो से तीन महीने में ही डालें, आ, क्योंकि इसको खाद ज़्यादा नहीं चाहिए होती है। ये बहुत स्लो प्लांट है। और जब भी इसको आप खाद देते हैं, जैसे वर्मी कंपोज या फिर कोई और सब्जियों का पानी या काउ डंग का पानी, तो आप इसको हफ्ते में दस दिन में एक बार ही दें। और सर्दियों में तो आप बेशक ना भी देंगे तो चलेगा, क्योंकि सर्दियों में पौधों को ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं तो उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती।
और फरवरी के बाद जब वो ग्रोथ पकड़ते हैं तब आप इस, इनको 10 से 15 दिन में आप fertilizer कर सकते हैं। और ये ऐसा प्लांट है, ना तो इसको ज़्यादा धूप की ज़रूरत होती है, ना खाद की ज़रूरत होती है, ना ही पानी की ज़रूरत होती है। पानी भी आप सर्दियों में इसको चाहे एक महीने बाद भी देंगे तब भी ये चलेगा। ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है और ये तभी ख़राब होता है जब आप इसकी ज़्यादा देखभाल करते हैं, ज़्यादा पानी देते हैं, ज़्यादा खाद देते हैं और धूप में रखते हैं। आप इसकी पत्तियों पे स्प्रे कर सकते हैं। इसकी पत्तियां स्प्रे करने से बहुत खुश रहती हैं। आप दो से तीन दिन में इसको स्प्रे कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।